हेलो दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आपका स्वागत करता हूं आपका छोटे से गोट फार्मिंग में। दोस्तों हमारे हाथ में है BH- ALFALFA TONIC. दोस्तों BH- ALFALFA TONIC का यूज हम अपने बकरे बकरियों में कब, कहां और किस जगह करते हैं। यह ब्रिटिश कंपनी द्वारा बनाया गया बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। इसका यूज हम कहां कहां करेंगे मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों आप देख सकते बी एच अल्फा पशुओं को तंदुरुस्त और ताकत के लिए, यानी जहाँ पे आपके पशु कमज़ोर है, दुबली पतली, वहाँ पे हम इसे देंगे। उसके साथ साथ पशुओं में दूध की वृद्धि करता है, यानी जहाँ पे आपकी बकरी ब्याती है, ब्याने के बाद दूध सही से नहीं देती है, दूध कम होता है, वहाँ पे आप इसका यूज कर सकते हैं। उसके साथ साथ और कहाँ कहाँ पे पशुओं में होने वाली पौष्टिक तत्व की कमी, यानी कभी-कभी पशुओं के शरीर में पौष्टिक तत्व की कमी हो जाती है, जिससे पशु को अनेक अनेक बीमारी आ जाती है, तो हम वहाँ पे भी दे सकते हैं इनकी स्टेमिना हाई करने के लिए। उसके साथ साथ जहाँ पे आपकी पशुओं में भूख नहीं लगता है, आपने देखा होगा आपकी पशु चारा सही से नहीं खाती हैं, आपकी भेड़ बकरियाँ चारा सही से नहीं खाती हैं, तो जहाँ पे आपकी बकरे बकरियाँ चारा कम खाती हैं वहाँ पे भी आप इस BH- ALFALFA TONIC का यूज करवा सकते हो। उसके साथ साथ और कहाँ कहाँ पे करवा सकते हो, जहाँ पे आपकी बकरियाँ आपने देखा होगा दिन पर दिन कमज़ोर होती जा रही हैं, ब्याने के करीब है या फिर ब्या गई हैं, उनकी हड्डियाँ दिखाई देने लगती है, इतनी ज़्यादा कमज़ोर होती हैं, खुद से उठ बैठ नहीं पाती हैं, वहाँ पे भी हम इस BH- ALFALFA TONIC का यूज करवा सकते हैं। आपको देना कैसे आप इस वीडियो में देख सकते हो, मैं आपको डोज भी बता दूंगा और इसकी एमआरपी भी मैं आपको बता दूंगा। उसके साथ साथ जहां आप अपने बकरे बकरियों को जल्दी तैयार करना चाहते हो, दोस्तों सभी बकरी पालक चाहते हैं कि उनके जो बकरे बकरियां हों वह कम समय में अच्छा मुनाफा उनको प्राप्त हो सके, यानी कम समय में वह अपने बकरे बकरियों को काफ़ी अच्छे से तैयार कर सके, ताकि उनका लंबाई अच्छा हो, उनका फैट अच्छा हो, उनका वजन अच्छा हो। तो इस, इस प्रकार से अगर आप भी अपने बकरे बकरियों का को इंक्रीज करना चाहते हो, उनका हाइट और वज़न बढ़ाना चाहते हो, तो उसमें भी हम BH- ALFALFA TONIC का यूज कराते हैं, जहां पे आपकी बकरे बकरियों का ग्रोथ नहीं होता है। आपने देखा होगा कभी-कभी आपकी बकरी बकरे छः सात आठ महीने के हो जाते हैं, लेकिन लगता है अभी छोटे बच्चे हैं, दो तीन महीने के हैं, तो आप मुख्य रूप से वहाँ पे इसका यूज करवा सकते हैं BH- ALFALFA TONIC का। तो कराना कैसे है, आपको पंद्रह एम एल, बड़े बकरियों में पंद्रह एम एल आपको देना है और बच्चे में पाँच एम एल देना है। आपको ऐसा दिन में केवल एक बार करना है, वह भी आपको लगातार एक महीने तक देना है। ऐसा आप, आप सीधे पिला भी सकते हो और चारे में भी दे सकते हो। दोस्तों यह बकरियाँ हमारी बहुत ज़्यादा दवा नहीं पीती हैं तो इनको हम चारे में भी देते हैं, लेकिन कुछ बकरियों को हम दवा पिला भी देते हैं। ये बकरी है जो जो कि दवा नहीं पी रही है और अंत तक पिएगी नहीं, इसलिए हम दूसरे बकरी को दवा पिलाएंगे। तो जो बकरी आपकी दवा न पिए उसे आप चारे में भी मिला के इस दवा को पिलवा सकते हो, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं है। किसी भी प्रकार से आप इस बकरी के पेट में केवल इस दवा को जाना चाहिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों एक लीटर की एमआरपी आपको पड़ेगा दो सौ पचास रुपीज़। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे यूट्यूब फैमिली मेम्बर।